नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने परिवार SWADHYAYSHRI में। आशा करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। अब तक हम हमारा जो टॉपिक चला हुआ था, हमने हिंदी को लगभग आधे से ज़्यादा कंप्लीट कर चुके हैं। हम पचास परसेंट से ज़्यादा हमारा हिंदी के जो टॉपिक है, सोलह सिलेबस है, वो कंप्लीट हो चुका है। अब हम इससे आगे देखते हैं, हमारा जो टॉपिक चला हुआ था वो चला हुआ है अविकारी शब्द। क्या चला हुआ है? अविकारी शब्द। कि-, क्या अविकारी शब्द कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के। स्थानवाचक, संबंधवाचक, समुच्चयवाचक वाचक और विस्मयादिबोधक अव्यय। ठीक है, तो अब तक हम पढ़ चुके थे स्थानवाचक क्रिया विशेषण अव्यय, जिसके चार प्रकार हमने कंप्लीट कर लिए हैं और I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों तक पहुंचाइए। आपका परिवार जितनी जल्दी बड़ा होगा हम लोग लाइव आ सकते हैं। तो आप लोग बस इतना करना है, आप लोगों को अच्छे से नोट्स बनाना है और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है अपने दोस्तों तक शेयर करिए और वीडियो को लाइक करोगे तो हम लोगों को थोड़ा मोटिवेशन मिलता है। हम देखते हैं हमारा जो टॉपिक चला हुआ है विस्मयादि सॉरी जो हमारा टॉपिक चला हुआ है अविकारी शब्द, उसमें हमने स्थानवाचक क्रिया विशेषण को कंप्लीट कर लिया था। अब हम देखते हैं नंबर दो पर संबंध बोधक अव्यय। क्या नंबर दो पर हम देखते हैं संबंध बोधक अव्यय। क्या देखते हैं? संबंध बोधक अव्यय। अव्यय या अविकारी शब्द। संबंध बोधक अव्यय या अविकारी शब्द, वे अविकारी शब्द जो वे अविकारी शब्द वे अविकारी शब्द जो वे अविकारी शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम से सर्वनाम से ओ स्वर्णा या सर्वनाम से नाम से पहले आकर, क्या पहले आकर या पहले या बाद में आकर, पहले या बाद में आकर, बाद में आकर। आज क्या हो रहा है <laughs> कुछ समझ में नहीं आ रहा है <laughs> सॉरी। वे अविकारी शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम से पहले या बाद में आकर आकर संज्ञा या सर्वनाम का संज्ञा या सर्वनाम का संबंध पूरे वाक्य से कराते हैं। किससे? पूरे वाक्य से कराते हैं, पूरे।
संबंध बोधक अव्यय कहलाते हैं, अव्यय, ठीक है। वे अविकारी शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम का संबंध संज्ञा सर्वनाम से पहले आकर उसका संबंध पूरे वाक्य से कराते हैं, उसका संबंध पूरे वाक्य से कराते हैं, क्या कहलाते हैं? संबंध बोधक अव्यय कहलाते हैं। <clears throat> दोस्तों अगर मैं किसी चीज़ को रिपीट कर रहा हूँ बार बार, अगर मैं किसी चीज़ को बार बार रिपीट कर रहा हूँ, अगर मैं इसी डेफिनेशन को बार बार रिपीट कर रहा हूँ, या फिर मैं किसी एग्जाम्पल को दो से तीन बार या चार बार मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, तो उसमें मेरा कोई फ़ायदा नहीं होता है, उसमें फ़ायदा आप लोगों का होता है। मैं चाहता हूँ कि जो मैं यहाँ पे आपको पढ़ाता हूँ वो आप लोगों को इतनी अच्छी तरह से पढ़ा सकूँ। मैं बार बार इसलिए रिपीट करता हूँ कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे याद हो जाए आपके, आप यहाँ पे देखते रहो साथ साथ, और आपको जितना पढ़ाया जाए वो लगभग साथ साथ यहीं पे आप लोगों के याद हो जाए। जब आप एक बार नोट करोगे तब याद हो जाए, और जब रिवीजन करोगे तब याद हो जाए। इसलिए मैं बार बार रिपीट करता हूँ, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मुझे इससे कोई फ़ायदा होता है, मेरा रिपीट करने का एक ही मकसद होता है ताकि मैं जो समझाता हूँ वो आप लोगों की समझ में आ जाए। इसलिए मैं बार बार उसे रिपीट करता हूँ और हर बार कुछ नए तरीके से बताने की कोशिश करता हूँ। तो ये मत सोचो कि इसमें मैं कुछ वो कर रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, बस इतना चाहता हूँ कि आप लोगों की समझ में आ सके। अब देखिए, वे अविकारी शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम से पहले या बाद में आकर उसका संबंध पूरे, उनका संबंध पूरे वाक्य से कराते हैं, क्या कहलाते हैं? संबंध बोधक अव्यय कहलाते हैं। जैसे जैसे धन के बिना व्यापार चलाना कठिन है। क्या धन के बिना व्यापार चलाना कठिन है? क्या धन के बिना व्यापार चलाना कठिन है? यहाँ पर जो ये आपका जो धन है ये क्या है? ये है संज्ञा, और संज्ञा के बाद क्या आया है? संज्ञा के बाद आया है आपका बिना। इसका क्या मतलब है? ये संबंध संज्ञा का संबंध, संज्ञा का संबंध पूरे वाक्य से करा रहा है। किससे? पूरे वाक्य से। भाई धन के बिना व्यापार चलाना कठिन है। किसके बिना? धन के बिना। तो धन का संबंध किससे करा दिया? पूरे वाक्य से करा दिया, अर्थात धन के बिना व्यापार चलाना कठिन है। अगर मैं किसी बात को बार बार रिपीट कर रहा हूँ उसका मतलब है मैं आप लोगों को समझाना चाहता हूँ बस। चलो पढ़ाई करो। अब हम देखते हैं, मैं विद्यालय तक गया, मैं विद्यालय तक गया, मैं विद्यालय तक गया। मैं विद्यालय तक गया। विद्यालय क्या है? विद्यालय क्या है और मैं क्या है? मैं विद्यालय तक गया। कहाँ तक गया? मैं विद्यालय तक गया। अब आप एक बात देखिए इसमें, आप मैं विद्यालय तक गया, अब ये तक क्या है? ये है संबंध बोधक अव्यय। क्या? संबंध बोधक अव्यय। क्या? संबंध बोधक अव्यय। मैं विद्यालय तक गया, भाई मैं क्या है? मैं तो है सर्वनाम, और विद्यालय क्या है? विद्यालय है संज्ञा। क्या? संज्ञा। और संज्ञा के बाद क्या आया है? एक ऐसा शब्द, एक ऐसा है विकारी शब्द जो लिंग, वचन और कारक के अनुसार परिवर्तित नहीं होता, जिस पर जिस पर किसी चीज़ का कोई प्रभाव नहीं होता, वो अपने रूप को परिवर्तित नहीं करता। जैसे मैं विद्यालय तक गया, अब देखा आप लोगों ने इसका संबंध कहाँ तक करा? विद्यालय तक करा दिया। मतलब विद्या मैं विद्यालय गया लेकिन विद्यालय तक गया, उससे आगे नहीं गया, बस विद्यालय तक गया। मतलब मैंने, मैं जो संबंध है मैं का और इसका जो संबंध है, जो संज्ञा का संबंध है, वो किससे कराया गया है? आपका क्रिया से करा दिया गया है। किससे? क्रिया से करा दिया गया है, अगले वाक्य से करा दिया गया है। जैसे एक और देख लीजिए, मैं गोपाल के बिना, मैं गोपाल के बिना नहीं जाऊंगा, मैं गोपाल के बिना नहीं जाऊंगा। क्या? मैं गोपाल के बिना नहीं जाऊंगा। अब गोपाल क्या है? गोपाल है आपका संज्ञा। क्या? व्यक्तिवाचक संज्ञा। भाई मैं गोपाल के बिना नहीं जाऊंगा, किसके साथ संबंध बता दिया? मेरा संबंध गोपाल के साथ बता दिया। मेरा यहाँ पे मैं विद्यालय तक गया, मेरा संबंध किसके साथ बता दिया? विद्यालय के साथ बता दिया। किसके साथ? विद्यालय के साथ बता दिया। भाई मैं विद्यालय तक गया, कहाँ तक गया? विद्यालय तक। मतलब जो मैं था उसका मेरा संबंध किससे बता दिया? विद्यालय से बता दिया। मैंने कहा था कि वे शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम के बाद या पहले लगकर उनका संबंध पूरे वाक्य से कराते हैं, तो मेरा संबंध किससे? विद्यालय तक करा दिया था, विद्यालय से मेरा संबंध करा दिया। यहाँ मैं गोपाल के बिना नहीं जाऊंगा। भाई मैंने कहा या आप मुझ, मैंने आपको कहा कि मैं गोपाल के बिना नहीं जाऊंगा, तो मैंने जो मेरा संबंध है वो किससे हो गया? गोपाल से हो गया। किससे? गोपाल से। और कराया किसने? बिना। मैं गोपाल के बिना नहीं जाऊंगा। मैं क्या इसके बिना भी कोई वर्ड है ऐसा जो आप लोग बता सकते हो? नहीं बता सकते। मैं गोपाल के बिना नहीं जाऊंगा, तो मैंने एक संबंध क्रिएट हो गया, एक संबंध बन गया मेरे और गोपाल के बीच। मेरा संबंध किससे करा दिया? गोपाल से करा दिया गया। किसके बीच? भाई मेरा संबंध गोपाल से करा दिया। मैं गोपाल के बिना नहीं जाऊंगा। किसके बिना नहीं जाऊंगा? गोपाल के बिना नहीं जाऊंगा। मैं कहाँ तक गया? विद्यालय तक गया। तो मेरा संबंध कहीं से हो गया? विद्यालय से हो गया।
धन के बिना व्यापार चलाना कठिन है। किसके बिना? धन के बिना। भाई धन क्या है? संज्ञा है, और इसका संबंध किससे? पूरे वाक्य से करा दिया। किसने? बिना ने। किससे? बिना ने पूरे वाक्य से करा दिया है। क्या करा दिया? पूरे वाक्य से करा दिया है। मैं विद्यालय तक गया। कहाँ तक गया? विद्यालय तक। आई होप आप लोगों को ये समझ में आया होगा, आप लोगों को समझ में आया होगा। बार बार किसी भी चीज़ को रिपीट करने का एक ही कारण होता है, ताकि आप लोगों की समझ में आ सके। इसके अलावा कोई रीज़न ऐसा नहीं होता कि हम लोग ये चाहते हैं कि नहीं यार हमें इससे कुछ फ़ायदा हो रहा है। बार बार एक बात को समझाने से भाई हम लगातार बोलते रहते हैं तो गला तो हमारा ही दुखता है ना। <coughs> गला तो हमारा ही दुखता है ना, तो इससे कोई मतलब नहीं है कि <coughs> चलो पढ़ते हैं। नंबर तीन पर देखते हैं समुच्चय बोधक अव्यय। समुच्चय बोधक, समुच्चय बोधक अव्यय। क्या देख रहे हैं? समुच्चय बोधक अव्यय, ऐसे शब्द जो दो वाक्यों, उपखंडों या वाक्यों को जोड़ने का कार्य करते हैं, क्या कहलाते हैं? समुच्चय बोधक अव्यय कहलाते हैं। आपके एग्जाम में डिट्टो सेम बिल्कुल ऐसा का ऐसा ही पूछा जाता है। आपके एग्जाम में सेम ऐसा का ऐसा ही पूछा जाता है। भाई आपसे पूछा जाएगा कि ऐसे शब्द, ऐसे अविकारी शब्द दे देगा या फिर ऐसे शब्द दे देगा, वो कुछ भी दे सकता है। वो आपसे पूछेगा कि डेफिनेशन लिखिए, वे अविकारी शब्द, वे अविकारी शब्द जो दो वाक्यों, जो दो वाक्यों उपखंडों, जो दो वाक्यों उपखंडों या वाक्य खंडों को, या वाक्य खंडों को जोड़ते हैं। सॉरी बच्चों, वे अविकारी शब्द, वे अविकारी शब्द जो दो वाक्यों, उपखंडों या फिर आप क्या क्या वाक्य खंडों को जोड़ते हैं, क्या कहलाते हैं? अविकारी शब्द, समुच्चय बोधक अविकारी शब्द कहलाते हैं। आपके एग्जाम में सेम यही लाइन पूछी जाती है।
वैसे अविकारी शब्द से ऐसे कोई खास क्वेश्चन नहीं बनते एग्जाम में, एग्जाम में इतने खास क्वेश्चन इससे नहीं बनते, आपसे बहुत आसान सा पूछा जाएगा, हार्ड नहीं पूछा जाता, बहुत हल्का सा। ज़्यादातर आपके एग्जाम में क्रिया विशेषण अव्यय से ही पूछ लिया जाता है। किससे? क्रिया विशेषण अव्यय से ही पूछ लिया जाता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है कि वो आपको डेफिनेशन से पूछ लेता है। जैसे वे अविकारी शब्द जो दो वाक्यों, उपखंडों या वाक्य खंडों को जोड़ने का काम करते हैं, क्या कहलाते हैं? समुच्चय बोधक अव्यय कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? समुच्चय बोधक अव्यय कहलाते हैं। ठीक है, बस इस डेफिनेशन को अच्छे से याद कर लेना, इस डेफिनेशन को अच्छे से याद कर लेना। किंतु हाथी, सॉरी बच्चों फोन आ गया था। अश्वत्थामा मारा गया किंतु हाथी, मैंने क्या कहा था? ऐसे अविकारी शब्द जो दो वाक्यों, उपखंडों या वाक्य खंडों को जोड़ने का काम करते हैं, क्या कहलाते हैं? अश्व वो समुच्चय बोधक अव्यय कहलाते हैं। जैसे अश्वत्थामा मारा गया, भाई अश्वत्थामा मारा गया एक वाक्य हो गया, और किंतु हाथी, अब इन दोनों को अश्वत्थामा मारा गया हाथी ये बोल देता तो क्या पूरा हो जाता? नहीं। इन दोनों वाक्यों को, इन दोनों वाक्यों को आपस में जोड़ने का काम किसने किया है? किंतु ने किया है। किसने? किंतु ने किया है। अश्वत्थामा मारा गया किंतु हाथी, भाई दो वाक्य थे, अश्वत्थामा मारा गया, बात खत्म हो गई। जब महाभारत के युद्ध में द्रोणाचार्य के पुत्र अश्वत्थामा, अश्वत्थामा, जब महाभारत के युद्ध में द्रोणाचार्य के पुत्र अश्वत्थामा को, जब अश्व सॉरी जब द्रोणाचार्य महाभारत के युद्ध में क्या बने? आपके सेनापति बने। किसकी तरफ से? कौरवों की तरफ से। तो उनके पुत्र का नाम था अश्वत्थामा। अब वे बहुत भयंकर तरीके से नरसंहार कर रहे थे, बहुत भयंकर तरीके से युद्ध लड़ रहे थे, इससे पांडवों की सेना में हाहाकार मच गया। अब इसके प्रॉब्लम का सोल्यूशन श्री कृष्ण ने दिया। जो ये दिक्कत हो रही थी इसका सोल्यूशन, इसका जो इसका जो सोल्यूशन दिया वो किसने दिया? श्री कृष्ण ने दिया। श्री कृष्ण ने कहा कि उसके किसको? भीम को, कि भीम द्रोणाचार्य को ऐसे नहीं रोका जा सकता, हाथी को मार दो। तो द्रोणाचार्य श्री कृष्ण के कहने पर भीम ने हाथी को मार दिया। किसको? जिसका नाम था अश्वत्थामा। अब वहां पे अफवाह चला दी कि अश्वत्थामा मारा गया। अब द्रोणाचार्य के पुत्र का नाम क्या था? अश्वत्थामा।
अब द्रोणाचार्य के पुत्र का नाम भी अश्वत्थामा था। उनके अफवाह उड़ गई कि अश्वत्थामा मारा गया। कौन? अश्वत्थामा मारा गया। अब द्रोणाचार्य ने ये इन किसी पे भी यकीन नहीं किया और वे पूछने गए किससे? युधिष्ठिर से, जिसे धर्मराज कहा जाता है। युधिष्ठिर से पूछने के लिए गए कि युधिष्ठिर क्या अश्वत्थामा मारा गया? अब युधिष्ठिर झूठ नहीं बोलते थे। अब युधिष्ठिर झूठ नहीं बोलते थे और उन्होंने क्या कहा कि अश्वत्थामा मारा गया और किंतु हाथी, और किंतु हाथी, किंतु जो है ये हाथी बहुत आराम से बोल दिया। आराम से क्या बोल दिया? श्री कृष्ण ने अपनी शंख की ध्वनि में उसको दबा दिया। अश्वत्थामा मारा गया किंतु हाथी, ठीक है, ये यहाँ से आता है कि अश्वत्थामा मारा गया किंतु हाथी। अब अश्वत्थामा आप समझ गए ना स्टोरी कहाँ से आई है, ये बात कहाँ से निकली है? ये समुच्चय बोधक अव्यय है, दो वाक्यों खंडों को आपस में जोड़ने का काम करते हैं। क्या कहलाते हैं? समुच्चय बोधक अव्यय कहलाते हैं। क्या? अश्वत्थामा मारा गया किंतु कौन मारा गया? हाथी, ठीक है। अब देखते हैं, सूरज निकला, सूरज निकला, एक बात होगी, ठीक है भाई, सूरज निकला और चिड़िया बोलने लगी, और चिड़िया बोल बोलने लगी। सूरज निकला और चिड़िया बोलने लगी। भाई मैंने कहा था ऐसे वाक्य, ऐसे शब्द, ऐसे अविकारी शब्द जो दो वाक्यों, उपखंडों या फिर वाक्य खंडों को जोड़ने का काम करते हैं, क्या कहलाते हैं? समुच्चय बोधक अव्यय कहलाते हैं। मैंने कहा सूरज निकला, एक बात है, और चिड़िया बोलने लगी, और चिड़िया बोलने लगी, दूसरी बात है। लेकिन दोनों को जोड़ने का काम कौन कर रहा है? दोनों को जोड़ने का काम कर रहा है ये और। कौन कर रहा है? ये और दोनों को जोड़ने का काम कर रहा है, ठीक है। ये ये और दोनों को जोड़ने का काम कर रहा है, तो ये क्या है? समुच्चय बोधक अव्यय कहलाता है, ठीक है। समझिए अच्छे से, समझ में आ जाएगा। अगर कुछ भी प्रॉब्लम है, थोड़ा सा चैप्टर ये थोड़ा सा थोड़ा कठिन होता है और चैप्टर के मुकाबले, लेकिन समझ में आ जाता है। आपके एग्जाम में इसमें से बहुत आसान क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सूरज निकला और चिड़िया बोलने लगी। अब ये और क्या है? ये है समुच्चय बोधक अव्यय, क्योंकि दो वाक्यों को जोड़ दिया इसने, ठीक। अगर नहीं जोड़ते, कहे जोड़ते? सूरज निकला वह चिड़िया बोलने लगी, ये थोड़ा सा, और चिड़िया बोलने लगी। मैं पढ़ना चाहता था, मैं पढ़ना चाहता था परंतु पढ़ नहीं सका, परंतु पढ़ नहीं सका, ठीक है। अब देखिए, मैं पढ़ना चाहता था परंतु पढ़ नहीं सका, दो वाक्यों को किसने जोड़ दिया? परंतु ने। तो ये क्या है? ये दो वाक्यों खंडों को आपस में जोड़ रहा है, ये क्या है? समुच्चय बोधक अव्यय कहलाता है। क्या कहलाता है? समुच्चय बोधक अव्यय कहलाता है, ठीक है। ये आपकी समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं आपका विस्मयादिबोधक अव्यय। क्या देखते हैं? विस्मयादिबोधक अव्यय, जिसके नाम से पता चल रहा है वे अविकारी शब्द जो हमारे मनोभावों को, हर्ष को, खुशी को, विषाद को, दुख को, ठीक है, आपके आश्चर्य को प्रकट करते हैं। क्या कहलाते हैं? विस्मयादिबोधक अव्यय कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? वे अविकारी शब्द। नंबर चार पर लिखते हैं हम विस्मयादिबोधक अव्यय। विस्मयादि विस्मयादिबोधक अव्यय। क्या? विस्मयादिबोधक अव्यय, विस्मयादिबोधक अव्यय। वे अविकारी शब्द, वे अविकारी शब्द जो हमारे मनोभावों को दर्शाते हैं, मन के भावों को, मन के भावों को दर्शाते हैं, जैसे हर्ष, विषाद, आश्चर्य। जैसे हर्ष, विषाद, आश्चर्य, क्रोध। क्रोध क्या हुआ? क्रोध। क्या हुआ? क्रोध। क्या हुआ? क्रोध। जैसे हर्ष हुई, खुशी हुई, दुख हुआ, क्रोध हुआ, घृणा हुआ, ये सब चीज़ क्या होते हैं? हमारे मनोभाव को दर्शाता है आदि। आप लोग समझ गए होंगे कि हमारे मनोभाव कौन से होते हैं। वे अविकारी शब्द जो हमारे मनोभाव को दर्शाते हैं, जैसे हर्ष, विषाद, आश्चर्य, क्रोध आदि। ठीक है, क्या कहलाते हैं? विस्मयादिबोधक अव्यय कहलाते हैं। वैसे इसमें इसकी एक पहचान है कि इसमें ये चिन्ह लगा होता है। क्या लगा होता है? इसमें ये वाला चिन्ह लगा होता है। जैसे वाह क्या बात है, वाह क्या बात है, वाह क्या बात है। भाई अब बहुत आसान होते हैं, कुछ भी याद मत करो इनमें, बस देख लीजिए। वाह क्या बात है, कितना आसान है। मैंने कहा था ये चिन्ह, ये चिन्ह याद रखना है अच्छे से। ये विस्मयादिबोधक का ही चिन्ह होता है। किसका? ये चिन्ह विस्मयादिबोधक का ही होता है, ये लगा हुआ। वाह क्या बात है, वाह क्या बात है। अरे तुम घर नहीं गए। अरे तुम अभी तक घर नहीं गए, हम बोलते ना अरे तुम अभी तक घर नहीं गए, हमारे मन के भाव को व्यक्त करते हैं विस्मयादिबोधक अव्यय। और ये मैंने क्या कहा था, ये चिन्ह लगा होता है, क्या ये चिन्ह, अरे तुम अभी तक घर नहीं गए, वाह क्या बात है, मौज कर दी, वाह क्या बात है यार, मौज कर दी, अरे तुम अभी तक घर नहीं गए। तो मेरे मनोभावों को व्यक्त हो रहे हैं ना, मेरे जो चेहरे के हाव भाव है वो बदल रहे हैं और इनके अनुसार हमारे मनोभाव को व्यक्त किया जा सकता है। अरे वह वहाँ था, अरे वह तो वहाँ था, ठीक है ना, अरे वह तो वहाँ था, ठीक है। ऐसे ही ये शब्द होते हैं, इनमें सबसे आसान होता है कि ये चिन्ह लगा होता है विस्मयादिबोधक का, इसमें कोई हार्ड नहीं होता, नॉर्मल सा होता है। आपके एग्जाम में आपके अव्यय से, सॉरी अविकारी शब्दों से बहुत आसान से पूछा जाएगा। अगर अधिकतर पूछा जाएगा तो स्थानवाचक, सॉरी अगर आपसे पूछा जाए तो क्रिया विशेषण से अधिकतर पूछा जाता है, क्रिया विशेषण से। और यहाँ से आपकी डेफिनेशन पूछी जाती है, किसकी डेफिनेशन पूछी जाती है। ऐसा नहीं है कि ये क्वेश्चन नहीं आएंगे, आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि आप बस इसे ही याद करो, नहीं, आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोग इसे नहीं करोगे। क्लियर पूरा करना है अच्छे से, ठीक है, क्लियर पूरा अच्छे से इसको करना है। क्या करना है, क्लियर अच्छे से इसको करना है। I hope कि आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। हम देख लेते हैं इसको, आज लास्ट कर देंगे निपात। किसको? निपात देख लेते हैं। निपात क्या होते हैं? निपात ये अलग है, उसमें नहीं है। हमारा जो अव्यय का टॉपिक था वो लगभग खत्म हो चुका है। बस हम अब निपात को देख रहे हैं, जो अव्यय का ही एक भाग है। किसका? अव्यय का ही एक भाग होता है। किसका? अव्यय का ही एक भाग होता है, ठीक है। लेकिन इसका उसके वो निपात का ये मत समझना कि निपात उसका कोई उसका कोई प्रकार होता है। निपात उसका कोई प्रकार नहीं होता। निपात इन शब्दों का प्रयोग, इन शब्दों का प्रयोग अविकारी शब्दों में किया जाता है। इन शब्दों का प्रयोग अव्यय में किया जाता है। किसमें? इन शब्दों का प्रयोग अव्ययों के लिए किया जाता है। किसके लिए? अव्ययों के लिए किया जाता है। अव्ययों के लिए किया जाता है।
किसका? निपात का जो है प्रयोग अव्ययों के लिए किया जाता है। इनका ये वाक्य में जो है निपात जो होते हैं ये वाक्य वाक्य में मतलब वाक्य को एक अलग लेवल पे पहुंचा देते हैं, एक दबाव पैदा कर देते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल से समझाने की कोशिश करूंगा कि आप लोगों की समझ में आ जाए। भाई निपात का अपना कोई अर्थ तो नहीं होता, निपात का निपात का अपना अर्थ नहीं होता, निपात का अपना कोई अर्थ नहीं होता। ये वाक्य का एक भाग होते हैं, मतलब ये वाक्य वाक्य का मतलब वाक्य का ये अंग नहीं होते, वाक्य का जो है ये कोई अंग नहीं होते, वाक्य की बस वाक्य को एक दबाव बना देते हैं। क्या करते हैं ये वाक्य में सहायक सहायक होते हैं। क्या होते हैं? निपात सहायक शब्द होते हैं, निपात सहायक शब्द होते हैं, वाक्य का अंग नहीं होते। क्या? वाक्य का अंग, वाक्य का अंग। आज पता नहीं क्या हो रहा है, बस वाक्य का अंग नहीं होते। निपात का प्रयोग अव्ययों के लिए किया जाता है। निपात का जो प्रयोग है वो अव्ययों के लिए किया जाता है। क्या अव्ययों के लिए किया जाता है? निपात का अपना कोई अर्थ नहीं होता और निपात सहायक शब्द होते हैं। निपात जो है वो सहायक शब्द होते हैं, इनका अपना ये वाक्य का अंग नहीं होते। कभी इन्हें वाक्य का अंग माना जाए, ये वाक्य का अंग नहीं माने जाते। आपसे एग्जाम पूछ सकता है कि निपात वाक्य का अंग होते हैं या नहीं होते। क्या नहीं होते? निपात का जो कार्य है शब्द समूह को या वाक्य को, शब्द समूह को बल देना होता है। क्या करना होता है? बल देना होता है। भाई निपात का जो प्रयोग किया जाता है वो वाक्यों में तो किया जाता है, लेकिन ये वाक्य का अंग नहीं होते, इन्हें वाक्य का अंग नहीं माना जाता। अगर इनकी बात करते हैं तो ये वाक्य को मैं शुरू से कह रहा हूँ कि वाक्य में एक बल पैदा कर देते हैं, बस इनका कार्य वाक्य को सहायता करना होता है, वाक्य में बल देना होता है, अपना इनका कोई अर्थ नहीं होता और ना ही ये वाक्य का अंग होते हैं। इनका प्रयोग अव्ययों के लिए ही किया जाता है, इनका प्रयोग अव्यय के लिए ही किया जाता है। जैसे राम को यह काम करना होगा, जैसे राम को, राम को यह काम करना होगा, यह काम करना होगा, करना होगा, राम को यह काम करना होगा। अगर मैं कहूँ निपात का प्रयोग कर देते अब की बार, राम को ही यह काम करना होगा, राम को ही यह काम करना होगा, यह काम करना होगा। अब देखिए, राम को यह काम करना होगा एक आसान शब्द है, एक साधारण शब्द है, लेकिन जैसे ही मैंने इसमें निपात का प्रयोग कर दिया, राम को ही यह काम करना होगा, राम को ही यह काम करना होगा। वहाँ पे क्या था, एक ऑप्शनल था कि राम को यह काम करना होगा। अगर राम चाहे तो हो सकता है किसी और से सहायता ले लेगा, है ना। लेकिन जैसे ही मैंने इसमें निपात का प्रयोग किया तो मैंने इसमें दबाव बना दिया कि राम को ही यह काम करना होगा। किसे? राम को ही यह काम करना होगा, राम को ही यह काम करना होगा। क्या करना होगा? राम को ही यह काम करना होगा, और राम को काम, राम को यह काम करना होगा, राम को ही यह काम करना होगा। दोनों में अंतर है। जैसे ही मैंने इसमें निपात का प्रयोग किया तो निपात ने इस वाक्य में बल दे दिया। क्या कर दिया? निपात में इसमें बल दे दिया, इसकी सहायता की बल देने में। लेकिन यह वाक्य का अंग नहीं होता। आपको नोट करके रखना है कि निपात वाक्य का अंग नहीं होता, निपात का अपना कोई अर्थ नहीं होता, इसी का अपना कोई अर्थ नहीं है, और न ही यह वाक्य का अंग होता है, बस यह वाक्य की सहायता करता है। अगर आप लोगों को लगता है कि आप लोगों को पढ़ाया समझ में आ रहा है, आप लोगों को अच्छा लग रहा है, कल जो हम टॉपिक शुरू करेंगे वो होगा वाच्य। क्या होगा वो टॉपिक? होगा हमारा वाच्य। क्या होगा? वाच्य। क्या टॉपिक होगा हमारा? वाच्य होगा। कल अच्छे से हम इसको क्लियर करेंगे। बहुत अच्छा टॉपिक है, बहुत मजा आने वाला है कल के टॉपिक में। आज जो ये बोरिंग टॉपिक था खत्म हो गया। ये वैसे भी मुझे तो बोरिंग लगता है, अब आप लोगों को कैसा लगता है वो आप लोगों को डिपेंड है, लेकिन मेरा काम है पढ़ाना और अच्छे से क्लियर कराना। अब देखते हैं हम वाच्य, कल हम अच्छे से वाच्य को क्लियर करेंगे। अगर आप लोगों को लगता है कि पढ़ाया समझ में आता है और यहाँ पे आपके लिए मेहनत की जाती है और आप लोगों को आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहन मिलता है, आप लोगों के काम का है सब कुछ, आप लोगों के एग्जाम से रिलेटेड है, तो आप लोग लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए, और जितना भी हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि आप लोगों का परिवार बड़ा हो सके और हम लोग लाइव आ सके। तो आज के लिए हम इतना ही रखेंगे दोस्तों, धन्यवाद।